से साढ़े छह सौ करोड़ साल पहले एक बड़ा सा एस्ट्रॉयड अर्थ से आकर टकराया। एस्ट्रॉयड के टकराने से धूल के बादल सूरज को ढक लिया। इस कारण टेम्परेचर इतना लो हो गया, जितना भी 20 प्लस केजी के जानवर थे, उन सब का अंत हो गया। यही वो वक्त था जब डायनासोर का अंत हुआ और मैमल्स के लिए एक नया सुनहरा वक्त लेकर आया। मैमल्स खुद को गर्मी से बचाने के लिए ज़मीन के अंदर रखते थे और ज़िंदा रहने के लिए सब कुछ खाना शुरू कर दिया। इतनी बड़ी कैक्टलिज्म गुजरने के बाद अर्थ का नेचर फिर से नॉर्मल हो गया। नए तरह के पेड़ पौधे उगने लग गए थे और धरती पे जो पाँच प्रतिशत जीव जीव बच गए थे, उनमें नए अडेप्टेड रेडिएशन से नए तरह के एनिमल का origin हुआ। इयोसिन इपोच करीब 5.5 करोड़ साल पहले एक बंदर जैसी प्रजातियाँ आई। इनकी आँखें सर के आगे की तरफ़ थी। इसी पीरियड में क्लाइमेट में बहुत तरह की चेंजेस आई। इसके स्पाइनल कॉर्ड को फोरमेन मैग्नम से जोड़ने वाली छेद वो स्कल्प के पीछे हिस्से से बेस से सेंटर की तरफ़ शिफ्ट होने लगी। यानी आप जो प्रजाति आई, इनका फ़िज़िकल डेवलपमेंट होने लगा। वो सीधे होकर चलने में कैपेबल होने लगे। आज से 4.8 करोड़ साल पहले अर्थ के क्लाइमेट में लगातार चेंज होना शुरू हुआ। अर्थ के टेक्टोनिक प्लेट में रिएक्ट होने से दो बड़े कॉन्टिनेंटल प्लेट पास आए। यही वो कॉन्टिनेंटल प्लेट है जहाँ हम इंडियंस रहते हैं। ओलिगोसिन इपोच में करीब दो या तीन करोड़ साल पहले ग्लोबल कूलिंग आई। घास के मैदान बढ़ने लगे और जंगल खत्म होने लगे। तब ऐसे जानवर का पॉपुलेशन बढ़ने लगा जो खुले में रहने में कैपेबल थे। 40 लाख साल पहले अर्थ के टेक्टोनिक प्लेट में फिर से रिएक्ट हुआ और ईस्टर्न अफ्रीका के इलाकों में एक नए माउंटेन का origin हुआ। इसे ईस्ट अफ्रीका रिफ्ट वैली के नाम से जाना जाता है। ईस्ट अफ्रीका रिफ्ट वैली के बनने से यहाँ के हरे भरे जंगल के मानसून पूरी तरह से रुक गए और इस वजह से यहाँ के जंगलों में बारिश आनी बंद हो गई। यही जंगल में रहते थे हमारे दूर के रिश्तेदार पिरोलापेथिकस। इंसानों की शुरुआत इसी पिरोला प्रजाति से हुई। पिरोला पेड़ों पे रहते थे, फल खाते थे। वजनी होने के कारण वो एक डाल से दूसरी डाल पर नहीं जा सकते थे। बाइपेडलिज्म इंसानों की नहीं, बल्कि एप्स की खोज है। आगे चलकर ये एप्स क्लाइमेट पे डिपेंड होकर चेंज हो गए। कुछ चिंपैंजी और गोरिल्ला में विकसित हुए, कुछ इंसानों में विकसित होना शुरू हुए।
ये पूरी अफ्रीका में फैले हुए थे। यहाँ के जंगल सूख जाने से सबसे ज़्यादा असर इन्हीं एप्स पर पड़ा। आर्दिपिथिकस रेमिडस, ये है हम इंसानों के पूर्वज, जो ज़मीन पर मानव इतिहास का सबसे पहला कदम रखा। इनका दिमाग एक संतरे जितना था और इनकी हाइट चार फीट थी। ये हमारे वंश के सीधे चलने वाले सबसे पहले जीव थे। कई हज़ार साल के विकास क्रम के बाद ये दोनों पैर पे चलने लगे थे। इससे ऊर्जा कम खर्च होती थी और ये चलते चलते भी खा लेते थे। समय के साथ साथ रेमिडस में भी चेंज होना शुरू हुई और हमारे पूर्वज धीरे धीरे विकसित होने लगे। तेईस लाख साल पहले हमारे पूर्वज का दिमाग काफ़ी बड़ा हो गया। ये थे होमो हेबिल्स। इन्होंने पहली बार पत्थर को हथियार की तरह इस्तेमाल करना शुरू किया। समय बीतने के साथ ही हमारे पूर्वज अन्य जानवर का शिकार करना शुरू कर दिए। अब ये होमो एरिटस से जाने जाते थे, जो अन्य जानवर से ज़्यादा होशियार थे। इन्होंने ही सबसे पहले आग का इस्तेमाल किया। इन्होंने आग पर मांस पकाना सीख लिया था। आग पर मांस पकाना मतलब ऊर्जा का कम इस्तेमाल करना। इसी वजह से ये ऊर्जा उनके दिमाग में खर्च होने लगा। कैलोरी और ज़्यादा ताकत मिलने लगा, जिससे हमारे पूर्वज का दिमाग बड़ा हो गया। दो लाख साल पहले आज के इंसान ने अपना रूप ले लिया था। लैरिंस यानी कि आवाज़ की नली जो हमारे पूर्वज के गले के ऊपर थी, वो अब नीचे आ गई थी। अब हम ज़्यादा सटीक आवाज़ निकाल सकते थे। अब ने, हमने बोलना शुरू कर दिया था। पहली बार कोई जानकारी एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक पहुँचने लग गई थी। यही वो आखिरी डेवलपमेंट था जिससे हम बने आ, यानी होमोसिबियंस। इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन दबाएँ।